नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI classes में। दोस्तों तो आज मैं आपको बताने वाला हूं यहाँ पे Tehri dam और dobra chanti pul के बारे में। दोस्तों ये जो टॉपिक है आज का Tehri dam और dobra chanti pul, एक ही साथ मैं आपको यहाँ पे कवर कराऊंगा पूरी डिटेल्स, यहाँ पे हिस्ट्री से लेकर कैसे कैसे इसकी शुरुआत हुई और कैसे कैसे इसका निर्माण हुआ और क्या क्या इसके बारे में इंपॉर्टेंट फैक्ट है, क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से ये टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ये दोनों टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाले हैं आगामी एग्जाम के लिए। यहाँ से काफ़ी क्वेश्चन बन चुके हैं और आगे भी बनते रहेंगे। तो पूरी डिटेल्स आज मैं आपको इस वीडियो में एक एक करके समझाने वाला हूँ, तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखेगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों तो पहले यहाँ पे Tehri dam के बारे में बात करते हैं, क्योंकि जो dobra chanti pul है वो तभी बना जब यहाँ पे Tehri dam पूरा बन चुका था और उसके बाद यहाँ पे निर्माण कार्य शुरू हुआ dobra chanti pul का। तो उसके बारे में हम पहले डिटेल्स यहाँ पे Tehri dam के बारे में जान लेते हैं और तब dobra chanti pul के बारे में जानेंगे। तो Tehri dam जो कि उत्तराखंड के टिहरी जनपद में स्थित है और ये कौन सी नदी पर है, तो ये है आपका भागीरथी एवं भिलंगना, क्योंकि भागीरथी और भिलंगना का संगम स्थल कहाँ है, गणेश प्रयाग में, जहाँ पे पुरानी टिहरी थी। पुरानी टिहरी में एक स्थान था गणेश प्रयाग, जहाँ पे भागीरथी और भिलंगना का संगम होता था और वहाँ पे ये डैम निर्मित किया गया है। तो अब यहाँ पे कुल मिला के ये डैम कौन कौन सी नदी पर बना हुआ है, तो यह है आपका भागीरथी और भिलंगना नदी पर बना हुआ। अब आपको बता दूं ये जो Tehri dam है ये आपका एशिया का सबसे ऊंचा डैम है। भारत का तो सबसे ऊंचा डैम है ही, लेकिन ये आपका एशिया का सबसे ऊंचा डैम और इसकी जो ऊंचाई है वो है आपकी 260.5 मीटर। कितनी है? 260.5 मीटर इसकी ऊंचाई है। दोस्तों Tehri dam एक एम्बैंकमेंट डैम है। कौन, कौन सा डैम है ये? एक एम्बैंकमेंट डैम, या इसको काफर बांध भी आप कह सकते हैं हिंदी में। अब ये काफर बांध होता क्या है, इसको मैं आपको डिटेल समझाता हूँ कि जो ये काफर बांध होता है या आपका एम्बैंकमेंट डैम होता है, वो मिट्टी, पत्थर या कंक्रीट का बना हुआ होता है, यानी जो उसकी दीवार बनी होती है, ये इसकी दीवार है। यहाँ पे आप जैसे टिहरी की डैम की दीवार है और ये दीवार कैसी बनी रहती है, इस टाइप की बनी रहती है, ठीक है। अब देखो मतलब ये एक कृत्रिम आप पहाड़ इसको कह सकते हैं, क्योंकि पहाड़ कैसा होता है, नीचे से काफ़ी चौड़ा होता है और जब जैसे जैसे ऊपर जाता है तो पतला होते जाता है, तो त्रिभुज टाइप का देखो, तो नीचे से काफ़ी चौड़ी है। अभी मैं इसके आपको पूरी डिटेल्स बताऊंगा, इसकी लंबाई चौड़ाई के बारे में। तो इसको कहा जाता है काफर बांध या आपका एम्बैंकमेंट डैम, जो कि कंकड़ और पत्थर और कंक्रीट का बना हुआ है। तो ये जो दीवार है ये आपकी मिट्टी, पत्थर और कंक्रीट की बनी हुई है और नीचे से ये काफ़ी चौड़ी है और ये ऊपर ऊपर जाते हुए पतली हो जाती है। तो काफ़ी बेस इसका काफ़ी मजबूत होता है और यहाँ पे भूकंप की दृष्टि, दृष्टि से ये जो डैम है काफ़ी मजबूत होता है। ये भू-, भूकंप रोधी आप इसको कह सकते हैं इस डैम को, तो काफ़ी मजबूत होता है ये दीवार। और ये आपका किस टाइप का डैम है, आपका काफर बांध या एम्बैंकमेंट डैम इसको आप कह सकते हैं।
दोस्तों तो अब मैं आपको इस डैम का स्ट्रक्चर यहाँ पे समझाता हूँ। ये दीवार है जो, इसकी लंबाई और चौड़ाई के बारे में आपको समझाता हूँ। तो देखो जो दीवार है नीचे से काफ़ी चौड़ी है, यहाँ पे लगभग इतनी चौड़ी है, काफ़ी चौड़ी होगी है। तो ये है आपकी इसकी जो टोटल चौड़ाई है दीवार की बेस पे, वो है आपकी 1125 मीटर। कितनी है? 1125 मीटर, ये आपको नोट करनी है। उसके बाद यहाँ पे डैम ऐसा है क्योंकि ये एक एम्बैंकमेंट डैम है या काफर बांध है, और इस प्रकार ये इसकी जो ऊपर से चौड़ाई है ये आपकी 25 मीटर। कितनी है? सिर्फ 25.5 मीटर, आपको नोट करना है, ठीक है। 25.5 मीटर इसकी ऊपर से चौड़ाई है दीवार की, जबकि बेस में कितनी है? 1125। तो 1125 नीचे हो गया और 25 हो गया ऊपर। ये तो आपकी चौड़ाई की मैंने बात कर ली है। अब देखो जो दीवार की टोटल लंबाई है यहाँ से लेकर यहाँ से लेकर यहाँ तक, यह है आपकी 575 मीटर। कितनी है ये? 575 मीटर इसकी लंबाई है। तो चौड़ाई और लंबाई आपको समझ में आ गई। अब देखो जो ऊंचाई है डैम की बेस से लेकर और ऊपर तक, मतलब यहाँ तक जहाँ तक वो भरा रहता है, वो है आपका लगभग 260.5 मीटर। तो ऊंचाई कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो टिहरी डैम की कुल ऊंचाई है 260.5 मीटर, इसलिए ये भारत का और एशिया का सबसे ऊंचा डैम है। और जो टिहरी डैम का क्षेत्रफल है, यानी जिस क्षेत्र तक पानी फैला हुआ है टिहरी डैम है, वो है टोटल 42 वर्ग किलोमीटर। कितना है? 42 वर्ग किलोमीटर इसका पूरा क्षेत्रफल है, जहाँ तक पानी फैला हो जाए ये फुल भरा रहता है। तो ये इसका क्षेत्रफल है 42 वर्ग किलोमीटर, ये भी आपको नोट करना है। अब इसके इतिहास में चलते हैं कि इतिहास में कौन-कौन सी घटनाएं हुई, कब इसका निर्माण शुरू हुआ और पूरी डिटेल्स इसके बारे में हम जानेंगे। दोस्तों तो टिहरी का इतिहास बताने से पहले मैं आपको कुछ और चीज़ें भी इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। तो टिहरी डैम एशिया का सबसे ऊंचा डैम, जिसका 260.5 मीटर इसकी क्या है ऊंचाई है इस बांध की, ये मैंने आपको बता दिया है। और भिलंगना और भागीरथी नदी के संगम स्थल पर ये बना हुआ है, यानी आप इसको कह सकते हैं ये भागीरथी और भिलंगना नदी पर निर्मित टिहरी बांध है। और ये एक एम्बैंकमेंट डैम या काफर बांध है, जिसके बारे में आपको मैं स्ट्रक्चर में समझा चुका हूं और फोटो देख के भी मैंने आपको बताया है। अब देखो टिहरी डैम का जो नाम है, वास्तविक नाम वो है स्वामी रामतीर्थ सागर। स्वामी रामतीर्थ एक संत थे और इन्होंने यहाँ पे गणेश प्रयाग में समाधि ली थी, इसलिए इस डैम का नाम यहाँ पे क्या पड़ा, स्वामी रामतीर्थ सागर कहा गया। और जबकि जो कुछ स्थानीय लोग इसको सुमन सागर के नाम से भी इसको जानते हैं। तो इसका जो वास्तविक नाम क्या है, स्वामी रामतीर्थ सागर है, जबकि स्थानीय लोग इसको सुमन सागर के नाम से भी जानते हैं। तो ये तो इसके बारे में कुछ अदर जानकारी थी। अब इसके इतिहास से शुरू करते हैं कि इसका निर्माण कार्य कैसे कैसे प्रारंभ हुआ। तो थोड़ा आपको पुरानी टिहरी का इतिहास बता देते हैं यहाँ पे। तो पुरानी टिहरी जो स्थान है वो कभी पंवार वंश की राजधानी हुआ करता था और 1815 में 1815 में पंवार वंश में पंवार वंश के पचपनवें राजा हुए आपके सुदर्शन शाह, और उन्होंने सर्वप्रथम पुरानी टिहरी को पंवार वंश की राजधानी बनाया। उसके बाद उनकी लगभग पांचवी पीढ़ी के बाद यहाँ पे एक राजा हुए मानवेंद्र शाह, जो कि पंवार वंश के अंतिम राजा हुए। और मानवेंद्र शाह उसके बाद उन्नीस सौ सैंतालीस में मानवेंद्र शाह जो कि 1946 से लेकर उन्नीस सौ उनचास तक टिहरी रियासत के राजा रहे पंवार वंश के। और जब उन्नीस सौ सैंतालीस में भारत आज़ाद हो गया था तो उस टाइम टिहरी रियासत आज़ाद नहीं हुआ, यानी टिहरी रियासत भारतीय संघ में शामिल नहीं हुआ था। टिहरी रियासत भारतीय संघ में कब शामिल हुआ था? यह हुआ था आपका एक अगस्त, एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास में टिहरी रियासत को भी उत्तर प्रदेश के एक जिले के रूप में सम्मिलित किया गया, यानी एक अगस्त उन्नीस सौ उनचास को टिहरी रियासत भी भारतीय संघ में शामिल हो गई थी। अब जो टिहरी रियासत थी वो एक जनपद था या एक जिला था किसका? उत्तर प्रदेश सरकार के अंतर्गत। अब उत्तर प्रदेश सरकार के दिमाग उन्नीस सौ उनचास में आया कि क्यों ना हम टिहरी में भिलंगना और भागीरथी नदी के संगम स्थल पर एक बांध का निर्माण किया जाए। तो उन्नीस सौ उनचास में यह विचार आया गया कि यहाँ पे एक टिहरी बांध परियोजना बनाई जाए गणेश प्रयाग में, यानी पुरानी टिहरी में। पुरानी टिहरी अब डूब चुकी है। तो उन्नीस सौ उनचास में उत्तर प्रदेश सरकार ने टिहरी में भागीरथी व भिलंगना के संगम स्थल पर बांध बनाने की योजना शुरू की और उसके बाद इसमें सर्वे किया गया, क्योंकि सर्वे तो एक दो सालों में होता नहीं। टिहरी बांध बनाना था, इतना बड़ा बांध, इतने लोगों को विस्थापित करना था वहाँ से, पुरानी टिहरी से, तो इसको सर्वे करने में काफ़ी टाइम लग गया। और 1961 में टिहरी बांध परियोजना का प्राथमिक जांच कार्य सरकार द्वारा पूरा किया गया, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा। और 1972 में केंद्र सरकार ने इसको अनुमति दे दी। तो केंद्र सरकार ने जब अनुमति दी इसको, तो उस टाइम जो टिहरी बांध था वो उसकी जो क्षमता थी, टिहरी बांध परियोजना की जो क्षमता रखी गई थी वो थी सिर्फ 600 मेगावाट की, यानी 600 मेगावाट का बांध यहाँ पे बनना था। लेकिन अभी जो वर्तमान में वो टोटल 2400 मेगावाट की परियोजना है। टिहरी बांध परियोजना कितनी है टोटल? 2400 मेगावाट की। तो इसको ऐसा क्यों बढ़ाया, अभी हम पूरी डिटेल्स आपको बता रहा हूँ मैं आगे, आप बनिए रहे वीडियो में। उन्नीस सौ बहत्तर में केंद्र सरकार ने भी यहाँ पे क्या दी, मंजूरी दे दी यहाँ पे कि यहाँ पे एक टिहरी बांध बनाया जाए, टिहरी बांध परियोजना का कार्य शुरू किया जाए। तो 1978 में सिंचाई विभाग उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा टिहरी बांध निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ। तो टिहरी बांध निर्माण कार्य कब प्रारंभ हुआ? 1978 में हुआ। और किसके अंतर्गत हुआ? तो उत्तर प्रदेश सरकार के सिंचाई विभाग के अंतर्गत। लेकिन होता है सरकारी काम में काफ़ी टाइम लगता है, और सिंचाई विभाग के पास जब ये काम था तो इसमें बहुत सारी अड़चने आए, मतलब काफ़ी स्लो ये काम हो रहा था। इसलिए क्या, क्या किया गया, उन्नीस सौ अट्ठासी में टीएचडीसी का गठन किया गया, लेकिन उन्नीस सौ अट्ठासी से पहले यहाँ पे उन्नीस सौ छियासी में आए थे रूस के राष्ट्रपति जिनका नाम था मिखाइल गोर्बाचेव। मिखाइल गोर्बाचेव जो कि रूस के राष्ट्रपति थे, उन्नीस सौ छियासी में ये भारत दौरे पर जब आए तो इन्होंने क्या किया कि उन्होंने देखा यहाँ पे टिहरी बांध बन रहा है और ये सिर्फ 600 मेगावाट की परियोजना है और सरकार के पास थोड़ा बजट भी कम था, तो इन्होंने यहाँ पे भारत सरकार की आर्थिक मदद करने की यहाँ पे हस्ताक्षर कर दिया कि मतलब वहाँ पे एक समझौता कर दिया कि हम आपको इसमें मदद करेंगे, आपकी आर्थिक मदद करेंगे इस डैम के निर्माण में। तो अब सरकार के पास आर्थिक मदद भी आ गई, तो सरकार ने सोचा क्यों ना 600 मेगावाट से बढ़ाकर इसको कितना कर दिया जाए, 2400 मेगावाट कर दिया जाए। उसके बाद सरकार ने देखा कि सिंचाई विभाग तो यहाँ पे काफ़ी स्लो काम कर रहा है, इसलिए यहाँ पे उन्नीस सौ अट्ठासी में केंद्र सरकार और राज्य सरकार ने टीएचडीसी का गठन किया। टीएचडीसी की फुल फॉर्म आती है कई बार एग्जाम में, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, टिहरी हाइड्रो डेवलपमेंट कॉरपोरेशन। क्या है टीएचडीसी की full form? Tehri hydro development corporation का गठन किया गया और बांध निर्माण का कार्य दे दिया आपको टीएचडीसी को दे दिया, सिंचाई विभाग को हटा दिया वहां से। बांध निर्माण का कार्य किसको दिया गया? टीएचडीसी को दिया गया उन्नीस सौ अट्ठासी में। अब जब टीएचडीसी को कार्य दे दिया, काम भी अब बड़ा स्पीड से होने लग गया और साथ ही साथ सरकार के पास आर्थिक मदद भी मिल गई रूस के राष्ट्रपति के द्वारा। अब यहाँ पे क्या हुआ, उन्नीस सौ नब्बे में टिहरी बांध परियोजना के डिजाइन में परिवर्तन किया गया और इसकी जो क्षमता थी पहले कितनी थी, जैसे मैं आपको बता चुका हूं, जब इसका निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ उन्नीस सौ अठहत्तर में, तो उस टाइम इसकी जो क्षमता रखी गई थी वो थी सिर्फ 600 मेगावाट की। लेकिन अब उन्नीस सौ नब्बे में टीएचडीसी का गठन भी हो गया, यहाँ पे टीएचडीसी को एक कार्य सौंपा गया है और रूस के राष्ट्रपति ने आर्थिक मदद भी यहाँ पे कर दी है, तो इसकी जो क्षमता बढ़ाई गई चौबीस सौ मेगावाट। अब ये बांध बनाया जाएगा आपका चौबीस सौ मेगावाट का। तो यहाँ पे टिहरी बांध का निर्माण कार्य लगातार कंटिन्यू चलता रहा और उसके बाद यहाँ पे अक्टूबर 2005 में टिहरी बांध की अंतिम सुरंग को भी बंद कर दिया गया। लेकिन निर्माण कार्य से प्रारंभ से लेकर और अब तक जब इसकी अंतिम सुरंग भी बंद हो चुकी है और पुरानी टिहरी यहाँ पे डूबने लगी, इसके बीच बहुत सारी घटनाएं हुई, यानी कि यहाँ पे बहुत सारे आंदोलन हुए। टिहरी बांध के निर्माण के विरोध में यहाँ पे काफ़ी आंदोलन देखने को मिले, क्योंकि इतने लोगों की ज़िंदगी यहाँ पे अस्त व्यस्त होने वाली थी, उनके मकान डूबने वाले थे, उनके गांव डूबने वाले थे और इन लोगों को शिफ्ट करने की जिम्मेदारी भी किसकी थी आपकी, टीएचडीसी को ही दी सरकार ने कि बस ये सारा काम अब तुम्हारे मतलब तुम्हारी जिम्मेदारी में होगा, टिहरी बांध भी तुम्हें निर्माण करना है और ये सारे लोगों को कहाँ कहाँ विस्थापित करना है वो भी टीएचडीसी ने ही करना था। तो उसके बारे में आपको इसी वीडियो में डिटेल्स बताऊंगा आगे, पहले यहाँ पे टिहरी डैम के बारे में पूरी जानकारी ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद अक्टूबर 2005 में इसकी सुरंग भी बंद कर दी गई और पुरानी टिहरी यहाँ पे डूबने लग गई और अब यहाँ पे बांध में पानी भरने लग गया। उसके बाद 30 जुलाई 2006 को टिहरी बांध परियोजना में बिजली उत्पादन शुरू किया गया। तो बिजली उत्पादन कब शुरू होने लगा? 30 जुलाई 2006 से। अब देखो जो टिहरी बांध परियोजना है उसको थोड़ा डिटेल्स और समझते हैं कि ये जो इसकी जो क्षमता है इसकी जो कैपेसिटी है, जो बिजली उत्पादन की क्षमता है, इसको तीन भागों में बांटा गया, यानी थ्री फेज में इसको बांटा गया है। तो टिहरी बांध परियोजना को थ्री फेज में यानी तीन फेज में बांटा गया है। अब देखो जो फेज वन है वो है आपका टिहरी बांध व जल विद्युत परियोजना। इसका नाम है टिहरी बांध व जल विद्युत परियोजना, जो है हज़ार मेगावाट की, हज़ार मेगावाट की परियोजना। और सर्वप्रथम इसी को राष्ट्र को समर्पित किया गया तीस जुलाई 2006 को राष्ट्र को समर्पित, यानी सर्वप्रथम बिजली उत्पादन जो किया गया वो हज़ार मेगा मेगावाट का जो परियोजना थी ये टिहरी बांध जल विद्युत परियोजना, इसी से क्या किया गया, बिजली उत्पादन किया गया। और 30 जुलाई 2006 को इसका निर्माण कार्य पूरा हो चुका था और यहाँ से बिजली सप्लाई होने लग गई। अब जो फेज टू है वो है टिहरी पंप स्टोरेज प्लांट, ये भी हज़ार मेगावाट की है, ये भी हज़ार मेगावाट की, लेकिन इसका ये अभी निर्माणाधीन है, यानी इसका कार्य अभी भी पूरा नहीं हुआ है। तो हज़ार मेगावाट की यह परियोजना अभी निर्माणाधीन है। अब देखो जो ये टिहरी बांध जल विद्युत परियोजना और टिहरी पंप स्टोरेज प्लांट हज़ार मेगावाट हज़ार मेगावाट टोटल 2000 मेगावाट की। तो इनमें हज़ार मेगावाट की तो बन चुकी है, हज़ार मेगावाट की अभी निर्माणाधीन है। और ये दोनों जो डैम है आपको ऊपर दिखता होगा डैम, उसी के निकट में है। लेकिन जो तीसरा फेज है वो है आपका कोटेश्वर बांध परियोजना। ये जो आपको डैम की दीवार दिखती होगी उससे लगभग 20-25 किलोमीटर नीचे है। तो ये है आपकी टोटल 400 मेगावाट की। और इसका निर्माण कार्य कब पूरा हुआ तो ये हुआ आपका 2012 में ये बनकर पूर्ण हो गई थी और इससे भी यहाँ पे बिजली उत्पादन होने लग गया। तो कुल मिला के अब यहाँ पे जो टोटल क्षमता है या टोटल जो बिजली उत्पादन किया जाएगा टिहरी डैम का भविष्य में, वो किया जाए आपका 2400 मेगावाट का। लेकिन अभी जो निर्माण कार्य पूरा हुआ 1000 मेगावाट की ये है और 400 मेगावाट की ये है, यानी टोटल 1400 मेगावाट का अभी बिजली प्रोडक्शन होता है टिहरी डैम से। और 1000 जैसे ये टिहरी पंप स्टोरेज प्लांट बनकर पूर्ण तरीके से तैयार हो जाएगा तब ये टोटल बिजली उत्पादन कितना होने लग जाएगा, 2400 मेगावाट की बिजली उत्पादन करेगा टिहरी बांध। तो ये तो यहाँ में मैंने परियोजना के बारे में आपको डिटेल समझा दिया है, इसके इतिहास के बारे में। दोस्तों अब हम यहाँ पे टिहरी डैम के आंदोलन के बारे में बात करते हैं कि यहाँ पे आखिरकार टिहरी डैम के विरोध में आंदोलन क्यों शुरू किया गया है। लेकिन उससे पहले आपको यह समझना होगा कि टिहरी डैम के यहाँ पे नुकसान क्या-क्या हैं। दोस्तों तो यहाँ पर मैं पहले आपको इसके नुकसान समझा देता हूँ। देखो सबसे पहला जो नुकसान है भूकंप का। भूकंप का यहाँ पे देखो टिहरी जो जनपद है, टिहरी हो गया, उत्तरकाशी हो गया, उत्तराखंड के जो अधिकांशतः जनपद हैं वो हिमालयी क्षेत्र में, क्योंकि उत्तराखंड खुद एक हिमालयी क्या है राज्य है। अब यहाँ पे हिमालयी जो ये क्षेत्र है तो हिमालयी क्षेत्र में भूकंप अधिकांशतः आते हैं। हिमालय एक नवनिर्मित क्षेत्र है, हिमालय का निर्माण नया नया हुआ है, तो यहाँ पे भूकंप ज़्यादा इसलिए आते हैं कि बिल्कुल जब ये इसका निर्माण नया हुआ है तो इसके नीचे जो प्लेटें हैं वो खिसकती रहती हैं। वैसे जो ये टिहरी डैम है ये इस प्रकार से बनाया गया है कि ये लगभग 8 से 9 तीव्रता वाला भूकंप भी ये सहन कर सकता है, लेकिन हिमालयी क्षेत्र होने के कारण इसलिए यहाँ पे खतरा बढ़ जाता है भूकंप का। तो वैसे काफ़ी इसकी क्षमता बढ़ाई गई है, 8 से 9 तीव्रता का भूकंप ये सहन कर सकता है, तो ऐसी कोई दिक्कत नहीं हुई कभी और होनी भी नहीं चाहिए। लेकिन इसलिए यहाँ पे एक तो कारण ये था भूकंप का, ऊपर से जो दूसरे कारण हैं, इतने लोगों को यहाँ पे विस्थापित किया जाना था पुरानी टिहरी में, इतने सारे गांव थे वहाँ पे और लगभग लाखों लोग, लाखों लोगों को यहाँ से विस्थापित किया गया था। तो लाखों लोगों को अपना गांव, अपना घर छोड़ना पड़ रहा था, तो विरोध होना तो यहाँ पे लाजमी था। तो इसलिए यहाँ पे टिहरी बांध के निर्माण में, यहाँ पे जब इसका निर्माण कार्य शुरू हुआ तो तब से यहाँ पे इसका विरोध कार्य भी प्रारंभ हो चुका था। तो सर्वप्रथम जो टिहरी बांध के निर्माण में सर्वप्रथम जो विरोध किया वो क्या था, कमलेंदुमती शाह ने। कमलेंदुमती शाह पंवार वंश की रानी थी, महारानी थी, इनको आप राजमाता भी कह सकते हैं पंवार वंश की। तो कमलेंदुमती शाह ने यहाँ पे सर्वप्रथम टिहरी बांध निर्माण में अपना विरोध प्रदर्शन में अपनी आवाज़ उठाई थी। उसके बाद 1978 में विद्यासागर नौटियाल की अध्यक्षता में यहाँ पे क्या हुआ, बांध विरोधी समिति का गठन किया गया। तो बांध विरोधी समिति का गठन कब किया गया, टिहरी डैम बांध विरोधी समिति का गठन, तो वो किया गया 1978 में। एग्जाम में डायरेक्ट ये क्वेश्चन बन सकता है। और 1991 में बीच में काफ़ी आंदोलन चलते रहे, काफ़ी लोगों ने यहाँ पे आवाज़ उठाई और बहुत सारे लोग इस आंदोलन से जुड़ चुके थे। और 1991 में सुंदरलाल बहुगुणा जी के नेतृत्व में टिहरी बांध विरोधी समिति थी, उसमें जो बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे क्या किया, आमरण अनशन किया था। तो किसकी नेतृत्व में, सुंदरलाल बहुगुणा के नेतृत्व में छिहत्तर दिनों का ये धरना प्रदर्शन किया गया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको नोट करना है। लेकिन इतने सारे आंदोलन हुए और देखो ये परियोजना काफ़ी बड़ी थी, केंद्र सरकार की थी, उत्तर प्रदेश सरकार की संयुक्त ये परियोजना थी। और देखो यहाँ पे लगभग 2400 मेगावाट की परियोजना, काफ़ी बड़ी ये परियोजना थी। तो इसलिए आंदोलन तो यहाँ पे बहुत सारे हुए, लेकिन फिर आंदोलन का कोई असर नहीं हुआ, क्योंकि इतनी बड़ी परियोजनाओं को कैंसिल करना कोई आम बात नहीं होती है। तो यहाँ पे आपको आंदोलन में समझ में आ गया यहाँ पे इसके नुकसान क्या है टिहरी डैम के, और मैंने पूरे डिटेल्स आपको टिहरी डैम के इतिहास के बारे में भी और उसके स्ट्रक्चर के बारे में भी आपको एग्जाम की दृष्टि से जो इंपॉर्टेंट वो आपको बता दिया है। कुछ अन्य चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो जो यहाँ पे इसका जो कुल लागत लगनी थी टिहरी डैम निर्माण में, उसका लगभग 75% जो लागत थी वो देनी थी केंद्र सरकार ने, जबकि 25% जो इसमें लागत लगनी थी वो किसने देनी थी, आपकी राज्य सरकार ने। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि टिहरी बांध से जितनी टोटल बिजली उत्पादन होगा तो उसका लगभग बारह परसेंट, बारह परसेंट उत्तराखंड सरकार को फ्री में दिया जाएगा और इसका उत्तराखंड सरकार प्रयोग कर सकती है। तो 12% बिजली किसको दी जाएगी, टोटल उत्पादन की, यानी जो टिहरी डैम में टोटल उत्पादन होगा बिजली का, उसका 12% हिस्सा किसका है, आपका उत्तराखंड सरकार का है। यानी जिस सरकार मतलब जिस राज्य में वो डैम निर्मित है उस राज्य की सरकार का होता है 12% हिस्सा। दोस्तों तो यहाँ पे टिहरी डैम के बारे में मैंने आपको पूरी डिटेल्स समझा दिया है। अब बात करेंगे यहाँ पे आपका dobra chanti pul के बारे में।
दोस्तों तो ये है यहाँ पे dobra chanti pul। वैसे काफ़ी लोगों ने इसको देख लिया और काफ़ी लोग यहाँ पे घूमने भी चले गए होंगे, लेकिन इसके बारे में एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये करंट अफेयर्स का एक क्वेश्चन बन सकता है यहाँ से, बहुत सारे क्वेश्चन, क्योंकि करंट में ही इसका निर्माण कार्य पूरा हुआ है और उद्घाटन भी इसका आठ नवंबर इसको आठ नवंबर 2020 को इसका उद्घाटन किया गया मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत जी के द्वारा। तो एक एक करके पूरी डिटेल्स में आपको इसके बारे में बताने वाला हूँ। देखो, जब मैंने आपको पूरी डिटेल्स बता दी है टिहरी डैम का निर्माण कैसे हुआ। अब 2006 में 2006 में यहाँ पे टिहरी डैम का निर्माण कार्य पूरा हो चुका था और 2006 में टिहरी डैम से 1000 मेगावाट की बिजली उत्पादन भी यहाँ पे शुरू हो चुकी थी। लेकिन अब सबसे बड़ी दिक्कत ये आ गई सामने कि देखो, जो गांव यहाँ पे डूबे या जिन लोगों के घर बार यहाँ पे डूबे हैं उनको तो विस्थापित कर दिया गया टीएचडीसी के द्वारा, हरिद्वार उधर देहरादून साइड, इसके साइड। लेकिन अब सामने समस्या उन लोगों के लिए हो गई जो यहाँ पे क्या है, जो प्रतापनगर क्षेत्र के वासी थे, उत्तरकाशी के कुछ गाँव के वासी थे, उनके मतलब जितने भी उनके आगमन के छोटे छोटे पुल थे वो सारे डूब चुके थे। अब वो एक मतलब एक जगह से दूसरी जगह उनको कैसे जाना था, यानी अगर वो टिहरी जनपद में उनको जाना था, ऋषिकेश देहरादून में उनको जाना था, तो वो नहीं जा सकते थे। तो वैसे तो 2006 में सरकार ने दो पुल बनाए थे, एक पिपलडाली पुल हो गया और ए, एक, एक आपका स्यासू पुल हो गया। लेकिन वो छोटे छोटे पुल थे, यानी वहाँ पे सिर्फ छोटी छोटी गाड़ियाँ ही जा सकती थी और छोटी छोटी बसें ही जा सकती थी। न वहाँ पे बड़े बड़े ट्रक का आगमन हो सकता था और न वहाँ पे बड़ी बड़ी बसों का आगमन हो सकता। तो सरकार ने 2006 में सोचा यहाँ पे कि यहाँ पे बनाया जाएगा dobra chanti pul। dobra chanti pul का निर्माण कार्य कब से शुरू हुआ? 2006 से शुरू हुआ, लेकिन यहाँ पे जो ये पूर्णतः बनकर तैयार हुआ वो हुआ 2020 में। तो 14 सालों का जो समय लगा ये लगा आपका dobra chanti pul के निर्माण में, तो 14 साल का समय। अब देखो इसके बारे में आपको स्ट्रक्चर के बारे में समझा देता हूँ, इसके लंबाई चौड़ाई के बारे में पूरे डिटेल्स यहाँ पे। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना, ये भारत का सबसे लंबा single lane motorable suspension bridge है। सस्पेंशन ब्रिज ये एक झूला पुल है और सबसे लंबा ये सिंगल लेन। देखो इसमें जो गाड़ियां आ, आ जा सकती है वो मतलब एक गाड़ी एक ही बार इधर जाएगी और इधर आएगी। इसमें ये नहीं होगा कि मतलब जैसे होते हैं ना तीन चार गाड़ियां उधर जा रही हैं एक साथ इकट्ठे, तो ऐसा नहीं हो सकता है। एक बार इधर जा रही है उसके पीछे दूसरी जाएगी। तो कुल मिला के एक सिंगल लेन सस्पेंशन ब्रिज है। ऐसा नहीं कि मतलब यहाँ से भी जा रही है, यहाँ से भी जा रही है, यहाँ से भी जा रही है। तो सिंगल लेन का मतलब यही होता है कि एक गाड़ी एक बार उधर जा रही है और दू, दू, जो दूसरी गाड़ी जाएगी ना वो उसके पीछे जाएगी, ऐसा नहीं कि वो उसके बगल से निकल जाएगी। तो कुल मिला के ये सिंगल लेन सस्पेंशन ब्रिज है, भारत का सबसे लंबा सिंगल लाइन सस्पेंशन ब्रिज। अब देखो इसकी जो टोटल लंबाई है, देखो यहाँ से लेकर यहाँ तक एक झूला पुल है, पुल यहाँ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक है सिर्फ। तो झूला पुल की जो लंबाई है वो है आपकी 440 मीटर। कितनी है ये? 440 मीटर। तो अगर ये पूछा गया है कि dobra chanti pul में जो सस्पेंशन ब्रिज है यानी जो झूला पुल है उसकी लंबाई कितनी है, तो 440 मीटर है। लेकिन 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 क्या है यहाँ पे, अब देखो यहाँ पे पुल, टोटल पुल की जो लंबाई है वो यहाँ से है। मैंने झूला पुल की बात की तो झूला पुल तो यहाँ से यहाँ तक है 440 मीटर, लेकिन टोटल पुल यहाँ आप देख रहे हो, यहाँ से ये पुल है, यहाँ से है, यहाँ से है, यहाँ से, ठीक है, और यहाँ तक। तो टोटल जो इसकी लंबाई है वो है 725 मीटर। अब इसकी टोटल लंबाई कितनी है, डोबरा चांटी पुल की टोटल लंबाई कितनी है, 725 मीटर। अब आपको समझ में आ गया, क्योंकि बहुत सारे एक दो ने मैंने इसमें एक वीडियो स्पेशल बनाई थी तो उसमें पूछा गया था कि सर आपने 725 मीटर बोला लेकिन उसकी लंबाई तो 440 मीटर है। तो मैं आपको वहाँ पे भी मैंने ये समझा रखा है कि टोटल लंबाई यहाँ पे 725 मीटर है, जबकि जो झूला पुल है उसकी लंबाई है 440 मीटर। अब देखो ये है इधर साइड, ये डोबरा है, ये डोबरा है, ये चांटी है। तो ये कौन से दो क्षेत्रों को जोड़ रहा है, डोबरा और चांटी का क्षेत्र है ये। तो इधर आपका टिहरी जनपद है और इधर आपका प्रतापनगर क्षेत्र है, ठीक है। तो प्रतापनगर क्षेत्र के इधर से ये गाड़ी जाती है, इधर आता है वो प्रतापनगर क्षेत्र जो पिछड़ गया था, क्योंकि यहाँ पे कोई ऐसा बड़ा पुल नहीं था जहाँ पे बड़ी बड़ी गाड़ियाँ जा सके। ये कुल मिला के यहाँ पे विकास इसीलिए इसका रुक गया था क्योंकि बहुत सारे यहाँ पे विकास के संसाधन मौजूद नहीं हो पा रहे थे। तो अब तो खैर पुल बन चुका है, अब देखते हैं आगे आगे क्या होगा। अब देखो और चीज़ बताता हूँ मैं इसके बारे में आपको। टोटल चौड़ाई है जो इसकी टोटल चौड़ाई, थोड़ा जूम कर लेते हैं इसको। ये पुल है आपका, तो टोटल चौड़ाई है ये है आपकी 7 मीटर। कितनी है, 7 मीटर। लेकिन जहाँ पे क्या है जो मोटर मार्ग है, मोटर मार्ग है इतना, ठीक है। तो मोटर मार्ग है आपका 5.5 मीटर, लेकिन कुछ फुटपाथ भी तो होगा क्योंकि लोगों को भी तो चलना है। अब लोग तो ऐसा नहीं कि अगर वो मोटर मार्ग पे चलने चलने लग जाएंगे तो वहाँ पे एक्सीडेंट हो जाएंगे, इसलिए यहाँ पे फुटपाथ भी बनाया गया है। तो 5.5 मीटर तो यहाँ पे मोटर मार्ग है और किनारों में, दोनों किनारों में लगभग 0.75 और 0.75 मीटर यहाँ पे क्या है आपका फुटपाथ बनाया गया है। तो दोनों आ, साइड कितना हो गया लगभग एक सौ वन दशमलव फाइव जीरो मीटर, वन दशमलव फाइव मीटर, ठीक है। तो वन दशमलव फाइव मीटर यहाँ पे क्या है फुटपाथ है। अब देखो चौड़ाई की मैं शुरू से आपको समझाता हूँ। 5.5 है चौड़ाई मोटर मार्ग की है, 1.5 चौड़ाई कितनी है फुटपाथ की है। तो टोटल चौड़ाई कितनी हो गई, ये हो जाएगी आपकी 7.0, यानी 7 मीटर इसकी टोटल आपकी चौड़ाई है डोबरा चांटी पुल की। अब मैं आपको डोबरा चांटी पुल का थोड़ा इतिहास बताता हूँ। तो यहाँ पे मैंने डिटेल्स आपको यहाँ पे बता रखा है, वैसे इसके नोट्स आपको हमारे काम मिल जाएंगे, उत्तराखंड जीके ऐप में मिल जाएंगे, टिहरी डैम के भी और डोबरा चांटी पुल के भी मैंने पूरे डिटेल्स इसके नोट्स बना रखे हैं। और ऐप को आपको प्ले स्टोर में जाना है, उत्तराखंड जीके सर्च कीजिएगा, सबसे ऊपर आ जाएगा Uttarakhand general knowledge app, S J group का ऐप है, तो उसको आप इंस्टॉल कीजिएगा। और अगर आपको ऐप पसंद आता है तो उसको 5 रेटिंग आप जरूर दीजिएगा। तो देखो टिहरी बांध निर्मित भारत का सबसे लंबा single line motorable suspension bridge है। निर्माण कार्य प्रारंभ हुआ 2006 से और निर्माण कार्य पूरा कब हुआ 2020 को। अब देखो उद्घाटन कब हुआ, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उद्घाटन टिहरी डैम का कब हुआ, तो 8 नवंबर 2020 को मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत जी द्वारा टिहरी dam का नहीं, dobra chanti pul का, ठीक है। dobra chanti pul का उद्घाटन कब हुआ? तो 8 नवंबर 2020 को मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत जी द्वारा dobra chanti pul का उद्घाटन किया गया। पुल की विशेषता मैंने बता दी है, कुल लंबाई 725 मीटर है, सस्पेंशन ब्रिज की लंबाई है 440 मीटर, 7 मीटर इसकी चौड़ाई है, जिसमें मोटर मार्ग की चौड़ाई है 5.5 मीटर, जबकि यहाँ पे फुटपाथ की है जीरो दशमलव सेवेंटी फाइव मीटर दोनों ओर, यानी टोटल कितना है आपका 1.5 मीटर। अब देखो इतिहास की बात कर लेते हैं। तो dobra chanti pul का निर्माण कार्य 2006 से प्रारंभ हुआ और 2010 में क्या हुआ, देखो उस टाइम इसका जो कार्य दिया गया है आईआईटी रुड़की को दिया गया था, लेकिन उसके बाद क्या हुआ 2010 में इसका डिज़ाइन ही फेल कर दिया गया। अब 2010 के बाद यहाँ पे 2016 तक 6 साल तक, लगभग 6 साल तक पुल में कोई प्रगति नहीं हुई, क्योंकि डिज़ाइन जब फेल हो गया था तो 6 सालों तक इसका निर्माण कार्य बंद पड़ा रहा। उसके बाद इसका डिज़ाइन तैयार करने के लिए दिया गया दक्षिण कोरियाई कंपनी योसिन को। तो 2016 में 2016 में दक्षिण कोरियाई की कंपनी योसिन ने पुल का डिज़ाइन तैयार किया गया। तो एग्जाम में आ सकता है कि किस कंपनी द्वारा पुल का डिज़ाइन तैयार किया गया है, तो दक्षिण कोरियाई कंपनी योसिन द्वारा। और जब डिज़ाइन तैयार किया गया, वैसे 2018 में भी यहाँ पे क्या हुआ, इसके सस्पेंडर टूट गए थे। सस्पेंडर जिसमें क्या होता है, ये मैं आपको समझाता हूँ सस्पेंडर के बारे में। ये आप जैसे यहाँ पे पुल है और ये रस्सी लगी हुई है, तो यहाँ पे ऐसे होते हैं जो पुल को क्या होते हैं, मतलब जिनमें पुल का बैलेंस बना रहा होता है, जो पुल को पकड़े हुए हैं ये रस्सियाँ, तो ये टूट गए थे 2018 में। लगभग सौ, सौ प्लस सस्पेंडरों को फिर से बदला गया यहाँ पे। और उसके बाद फिर ये निर्माण कार्य कब पूरा हुआ, 2020 में। और फिर 8 नवंबर 2020 को मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र रावत जी ने इसका उद्घाटन कर दिया। तो dobra chanti pul हो गया आपका, करंट अफेयर्स की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। और टिहरी dam का तो खैर वो तो एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है ही। तो दोनों टॉपिक मैंने आपको एक ही वीडियो में यहाँ पे कवर करा दिए हैं। तो आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें। आपको अच्छे से समझ में आया कि नहीं आया, क्योंकि मैंने आपको फोटो के माध्यम से भी समझा दिया, नोट्स भी मैंने आपको यहाँ पे दे रखे हैं, और यहाँ पे एक एक चीज़ मैंने इतिहास के बारे में, उसका स्ट्रक्चर के बारे में सारी चीज़ें मैंने आपको वहाँ पे बता दी है। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और चैनल में पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट, तब तक के लिए धन्यवाद।